दोस्तों मैं अपने चैनल में आप पैश्ट अकबाल करता हूं आज मैं आपके सामने पेश करूँगा नीट 2022 का फिजिक्स पूश्यम का सुलिशन ये दो अनभागों में वारित होगा अनभाग A अनभाग B अनभाग A में 35 प्रिशन होंगे वो सारे ही प्रिशन हल करने और अ और 45 हमें प्रिशन होंगे अनभाग A का पहला प्रिशन है सुची फर्स सुची सेकंड से मिलान करें तो इसमें दो सुचे दी गई हैं पहली सुची में है विद्धु चुमगी तरंगों उनकी नाम दी गए और सुच सेकंड सुची में तरंग दर्द दी गए यानि आयाम म प्रिशन माद्ली चुमगी ट्रंगे उसकी गए होगी तस विफश कटी में तो एक मिलान होगा दो से सुच तरंगों की जो तरंग सा मैंस मीटर अब्रक स्करंगे मानस 4 मिटर और सट रंग होगत के दरद होगी Dochand called तस मेटर तो यह मिलान हो गया है तो हमें आगे अंसर देना है नीचे दिए गए गलूमे से सही उत्तर को चुनिए तो इसमें सही उत्तर कौन सा है ए दो बी के साम में तिन सी चारो डी फर्स्ट और दो बी डिकल्पिस का सही है दूसरा प्रस्ण है एक मीटर भुजा एवं ए एक और प्रत्रोद वाला एक वर्गार घहरा जिसे वर पांस टेसला वाले चुमगी शेतर के लंबत है तो घहरे से गज़रने वाले चुमगी फ्लक्स का मान गयाद कीजिए तो यह हमारा वर्गार घहरा है उसकी भुजा एक मीटर है तो उसका छेतर फल ए निकाल लेंगे एक मतलब बुजा का बर्ग बुजा एक है तो एक का इसकार एक ही रहेगा पड़त्रोद हमारा आर वरावर एक ओम है और जो चुमगी शेतर है वो है जीरो समला पांस टेसला अब चुंकि लूप का तल चुमगी शेतर की दिशा के लंबत है चुमगी शेतर की दिशा में ज बी ए कॉस थीटा बी हमारा है 0.5 टेसला ए आ गया एक मिटर स्कायर और कॉस जीरो कॉस थीटा का क्या मतलब आगा है जीरो और कॉस जीरो का मतलब कॉस जीरो का माल एक होता है तो यह जाएगा 0.5 बेवर जीरो सरफ पाच बेवर हैं हमारे दीव गल्प में तो डीव गल्प ही इसका सही है अगला प्रशन है दस मीटर लंबाई एवं दस पे घाद मानस दो बड़े रूट पाई मीटर तरिजिय वाले किसी तावे के तार का ग्रणफ हर अएगे क्या है यह तार है इसका जो तल है इसका छितर में हम निकालेंगे आई इसमें दे नहीं है तो आई वराबर होता है हमारा वी इपॉन आर कि वी मेरा वोल्टीमी इसमें देया गया दस वोल्ट प्रति मीटर टो वोल्ट प्रति मीटर के सब दिया और ताह की लंबाइ यह तो यह मारा कि वोल्ट गनाँ वह राबरल की वीह बराबर हो जाएगा याने एक अगा लंबा एकigner वीसृतर और इंटेस सब्सक्जाहर। R हमारा परित контрат है A हमारा छित्रफना है A जैंगर भीलनाकार है या या इसका टल होगा वो ब्रत्तकार होगा तो इस ब्रत्तकार तल या तार की ब्रत्तकार तल का जह च्टरफना होगा वो होगा P.R. अब यहाए लगा देजा है E वराबर हमारा 10 है R वराबर भी 10 है R भी 10 है और ये Pi Pi R square जो R है यानि जो तार है तार की प्रिच्चे 10 पे घात Pi ये वाली है 10 पे घात माइनस 2 बटे रूट पाई इसका square यानि R square है 10 से 10 कैंसल हो गए ये बचे 10 ये बचे Pi और ये होगा 10 पे घात मानस 4 घाते बटे रूट अट गया Pi से Pi अगया Pi से Pi कट गया और ये मानस की 4 घाते उपर पहुंच जाएंगी प्लस की 4 घाते हो जाएंगी एक घात इसकी ये जाए 10 पे घात 5 ये धारा घनत आगया Ampere प्रति मीटर स्कायर ये धासे बात 5 एंपर प्रति मीटर स्कायर तो B विगल प्रति स्कायर सही है ये प्रशन चौथा है एक पतली एक समान डिस्क डिस्क जह है वो एक समान है पतली है के अधिसे ख़दरने वाली अक्ष एवं इसके तल के लंबत अक्ष के पड़ते घुन की तरिज्जा का इस जिसके ब्यास के पड़ते घुन की तरिज्जा से अनपात का मान होगा तो किसी पिंड के घुनन की तरिज्जा मारी दी जाती है रूट आई अपमोन एम जहां आई जड़ता घुने और एम जहें उसका दिरममाल हैं हमें निकालना है अक्ष के परिते केंदिसे गुद्रने वाली अक्ष के इसके तल के अच्छ अब इसके तल के लंपत अक्ष के परते हैं गुणत रिज्जा और ब्यास के परते हैं गुणत रिज्जा के अनुपात तो हम अगर के वन के टू ले लें तो यह हो जाएगा हमारी एम जो हमारा क्या है कॉंस्टेंट हो जाएगा आई वन अपौन आई टो है जहामारा आई वन होगा है डिस्क के तल से लंबत अक्षकी पढ़ते है领 गुण। और डिस्की ब्यास के पढ़ते ज्रताहूण तो ज्रताहूण निकालेंगे हम ज्रताहूण i1 होगा हमारा mr2 यह अक्ष के पढ़ते है और i2 बरावर होगा mr4 यानि ब्यास के पढ़ते है डिस्क के ब्यास के पढ़ते है जड़ता कोण अब k1 अपान k2 यह गुणंतरिज्जा है i1 है mr2 और mr4 और mr2 बराव गया दो बटे एक हो गया तो यह हो जाएगा रूट दो अनपात एक यह गुणंतरिज्जाओं का अनपात आजाएगा रूट दो अनपात एक तो दी विगल्पिस्का सही है पाज़ा प्रस ने बलकी विद्द रेखा हैं सम्विभववी तल की बीच का कोण कितना होगा तो किसी अवैशित कर्ण क्यू को सम्विभवा प्रस पर किनी दो बिंदों के बीच इस्थारंतर्ण के लिए यह कारी शून ने होता है इसलिए बलकी विद्द रेखा हो जम सम्विभववी तल की बीच का कोण जो होगा वो 90 डिगरी होगा तो यह विगल्पिस्का सही है समतली कौण एवं घंकौण में होता है समतली कौण एवं घंकौण में मातरक तो होता है लेकिन विमान नहीं होती तो मातरक होता है लेकिन विमान नहीं होती तो सीविकल्पिसकस ही है अगले प्रेस्ट में एक समान कौणी तुरण से घुम रही किसी फिरकी की कोडि già सोफकेंड में 200 Mr. wins 31 km admitted हो जाती है कोडिया तो कोड़ी और दी गई है हमारी 1200 rp म यानी घ्रोलन परaraus Guide मिलेट और आंसर हो ने काला रैंड पर सेक्ट में इसको नपदलने के लिए एक चक्कर में कितना होगा हमारा लेडियन 2 Pi तो इसको रेडियन बतलने के लिए 2 Pi का हम गुना कर देते है 2 Pi गुना 1200 अब यह हो जागा रेडियन पर Jeans अब यह रेडियन पर मिनिट आएगा हमः रेडियन पर मिनिट के जगह सैकिन निकालना चाहते हैं तो 60 का भाग और देते हैं में तो यह आजाएगा जीरो और दो तेशे दूनी बारा बीश दूनी चालीस चालीस पाई तो यह चालीस पाई होगा रेडियन पर सेकंड यह हमारा प्रारम भी कौण यह चाल होगी इसका हम उमेगा वन माल लेते हैं और 16 सेकंड में इतनी हो जाती है यह अंतिम कौण यह चालीस उमेगा टू माल लेते हैं तो यह हो जाएगी हमारी 3120 है यह है गूणन पर मिनट इसको रेडियन बतलने लिए टू पाई कवड़ा कर देंगे और पर सेकंड बतलने लिए 60 का भाग देंगे यह आ जाएगी रेडियन पर सेकंड इसमें 6 से डिवाड करते हैं इसको यह जाएगा 635 छे दूनी 12 यह जा चार पाई रेडियन पर सेकंड है अब हमारा कोड़ी बेग आ गया है प्राणफिक और अंतिन टाइम दिया गया है 16 सेकंड है तो हमें एलफा निकालना है एलफा अगर कोड़ी यह तोड़ है एलफा कोड़ी तोड़ है तो गती के नियम के अनुसार ओमेगा 2 बरावर आ जाएगा ओमेगा 1 प्लस एलफा टी इसको हमें एलफा निकालना है तो एलफा टी बरावर ओमेगा मानस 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 जाएगा ओमेगा 2 मानस ओमेगा 1 अपॉन टी ओमेगा 2 है 104 पाई और उमेगा वन है 40 पाई 80 है हमारा 16 तो यह बचे गए हमारे 64 बटे 16 पाई 64 चार पाई यह आगया हमारा कौड़ी त्रण कौड़ी त्रण है हमारा 4 पाई 4 पाई है डीविकल पर तो डीविकल पर इसका सही है 100 ऑम और 200 ऑम प्रतरोद वाले दो प्रतरोद किसी प्रिधतितरप्द में पार शिक्रम में जोड़े हूए नियत समय में 200 ऑम और 200 ऑम के भी जोटपन उसमा होगी उसका अंपात कितना होगा नियत समय में उसमा जोगे वो H1 अपाउन H2 यह H होती है वी समय नियत है और पाश करह में जोड़े हूए है अब प्रत्रों तो फ्रय भी हमारा कीसो होगा तो यह आ जाएगी आट्टू अपॉन आगा पॉन आट्टू हमारा दो सहयर पाँगा तो यह जो अनपात होगा वसमा क्यों आप एक होगा तो दो अनुपात एक है डीव गल्प में तो डीव गल्प इसका सही है नगर्ण भार दस मीटर की लंबाई च्छड की लंबाई है दस मीटर दस किलो बीस किलो लगे हो यह च्छड़ है हमारी यह इसकी वजन है वो नगन है इस तरफ दस किलो वजन लटका हुआ है इस तरफ बीस किलो वजन लटका हुआ है तो दस किलो से कितनी दूरी पर इसका द्रमान के अंदर होगा तो द्रमान के अदर हम यह माल लेते हैं इसकी दूरी X माल लेते हैं यह पूरी 10 है तो यह हो जाएगी 10-X द्रमान के अंदर से बाएं तरफ का बलागून और दाएं तरफ का 20x बरावर 20 दाई 200 तो यह जाएगा 30x बरावर 200 तो एक्स बरावर आ जाएगा 200 बटे 30 जिरो 3 कट गया यह आजएगा 20 बटे 3 मीटर यह 10 किलो वजन से 20 बटे 3 मीटर गुरी पर इसका द्रवमान के अंदरोंगा 20 बटे 3 डीविकल्प में है तो डीविकल्प इसका सही है अगले प्रेश्ण में नीची दिएगा में होता है तो यह दो जो दिखाई दे रहा है वक्र इससे प्रद्रश्ट करेंगा तो यह है दो डीविकल्प में तो डीविकल्प इसका सही है